Hello and welcome to Java T point और ये हमारी ग्राफ थ्योरी की थर्टींथ वीडियो है जिसपे हम आज डिस्कस करेंगे single source shortest path Bellman Ford algorithm. तो जो हमने ट्वेल्थ वीडियो देखी थी, उस ट्वेल्थ वीडियो में हमने single source single source shortest path Bellman Ford ही पढ़ा, लेकिन वहां पे हमने उसका क्वेश्चन सॉल्व किया। मैं रिवर्स इंजीनियरिंग पे बिलीव करता हूं, क्यों? क्योंकि मैंने अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करा दिया Bellman Ford algorithm method के थ्रू, तो अब आपके लिए एल्गोरिदम समझना आसान हो जाएगा। अगर मैं आपको पहले एल्गोरिदम पढ़ाता तो आप शायद सोचते कि मैं क्या करा रहा हूं, आपको बड़ा ट्रिकी सी लगती चीजें, लेकिन अब आपको चीजें समझ में आएंगी कि ओके जो ये काम किया वो एल्गोरिदम में अब ऐसे लिखा हुआ है। तो let's believe in reverse engineering और स्टार्ट करते हैं हम इसको single source shortest path Bellman Ford algorithm को। तो मैं सेम क्वेश्चन लेके चलूंगा। तो सबसे पहले बेलमैन फोर्ड में हमने किया क्या, देखो सबसे पहले स्टार्टिंग में क्या किया हमने, हमने इनिशियलाइज Single Source किया था ना, जो भी हमें ग्राफ दिया था, जो भी हमने ग्राफ दिया था उसके सोर्स को जीरो कर दिया था और सारे के सारे जो वर्टेक्स थे बाकी सबको इंफिनिटी कर दिया था ना। यही तो किया था, यही तो होता है Single Source Shortest Path, और sorry initialize single source for each vertex u belongs to VG, जो ग्राफ के अंदर है, हर वो वर्टेक्स जो ग्राफ के अंदर है, क्या करो, सबके की वैल्यू को इंफिनिटी कर दो, कर दिया। सबके पेरेंट को निल कर दो, कर दिया। ये समझा चुका हूं मैं, ये मैं आपको डिकास्ट्रा में भी समझा चुका हूं, प्रिम्स में भी समझा चुका हूं। और सोर्स के की को जीरो कर दो, इतना कर दो। अच्छा, उसके बाद क्या करो, फिर आप कितने बार चलोगे, अब मैंने बताया, अब आपको हर एज को, आपको हर एज को, हर एज को जितने भी ग्राफ में वर्टेक्स है उससे एक कम बार क्या करना है, रिलैक्स करना है। तो वही किया कि फॉर एक लूप चलाया आई, I one से लेकर number of vertex minus one तक, ठीक है। Do for each edge, her as को उठाओ और क्या करो, जो यूवी हमारा किसके एज, ग्राफ की एज के अंदर है, ऑब्वियस उसी एज को करेंगे जो ग्राफ में है, उसको क्या करते हो, रिलैक्स कर दो। कितनी बार, कितनी बार ये लूप चलेगा, वन से लेकर नंबर ऑफ ग्राफ, और फिर हम हर एज को करते रहेंगे, क्या करते रहेंगे, रिलैक्स करते रहेंगे, रिलैक्स करते रहेंगे, रिलैक्स करते रहेंगे, फाइन, ओके। तो ये रिलैक्स क्या होता है, आपको रिलैक्स का भी पता है कि अगर डीवी बड़ा है D U plus W U से, मैं रिलैक्स बार बार समझा चुका हूं, तो आप क्या करो, डीवी में डाल दो D U plus W U और पाई वी में डाल दो यू। इसका क्या मतलब है भाई, देख लो फिर से मैं आपको बता दे रहा हूं। मान लो एक ए है और एक वर्टेक्स बी है और इनके बीच का वेट दस है, मान लो ये पांच है और ये है सेवनटीन। तो ये कह रहा है इसको और इसको दोनों को जोड़ो, अगर इन दोनों का जोड़ इसके सम से कम आ रहा है, इसके वैल्यू से कम आ रहा है, तो उसको रिप्लेस कर दो इसके सम से, तो हाँ कम आ रहा है फिफ्टीन, तो इसको रिप्लेस कर दिया। तो और फाइनली इसका पेरेंट कौन बन जाएगा, ये ए बन जाएगा, तो बी का पेरेंट कौन बन गया, ए बन गया। तो यही बोल रहा है कि अगर डी वी बड़ा है, that is ये सेवनटीन बड़ा है इन दोनों के सम से फिफ्टीन, फाइव और टेन से, हाँ बड़ा है, तो क्या करो डी वी में क्या डाल दो, डी यू इसका प्लस इसका वैल्यू डाल दो, डाल दिया। और पाई वी ये we, what is we, इसमें यू डाल दो, मतलब इसका पेरेंट कौन बन गया, you, that is A, B का पेरेंट बन गया। तो ये होता है रिलैक्स, ये मैं बार बार समझा चुका हूं और यही आपको लगाना था, ठीक है। तो इतना कर दिया। अब भाई कौन सा ग्राफ है, ये है ग्राफ, तो आपको इस ग्राफ में क्या लगाना था, इस ग्राफ में लगाना था बेलमैन फोर्ड्स। तो इस ग्राफ में हम यही वाली एल्गोरिथम लगाएंगे जो हम सीख चुके हैं। इस ग्राफ में हम ये वाली एल्गोरिथम लगाएंगे और कितनी बार लगाएंगे ये आपको मैं समझा चुका हूं, क्या कि वन टाइम से लेकर Number of vertex minus one. तो यहाँ पे कितने वर्टेक्स हैं, यहाँ पे हमारे वर्टेक्स है वन से लेकर सेवन। तो अभी हमें हर एज को, हमें हर एज को कितनी बार, कितनी बार रिलैक्स करना पड़ेगा, सिक्स बार। किसको, हर एज को, हर एज को छह बार रिलैक्स करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमने एक मैट्रिक्स बनाई थी, ये मैट्रिक्स भी आप बनाई थी, आपको याद होगा। और हमने यहाँ पे सारे के सारे एजेस लिख दिए थे, क्योंकि हमें हर एज को, तो सारे के सारे एज कितनी बार रिलैक्स करना है, N minus one, that is seven minus one, छह बार। तो मैंने यहाँ पे रोज में छह लिख लिया। और फिर आपको रिलैक्स तो पता ही है कि रिलैक्स कैसे करते हैं, वो आपको पता है कि अब चलो मैं बता दे रहा हूँ, चलो एक, एक ये सब सोर्स Single Source कर जीरो हो गया, ये इन्फिनिटी हो गया, ये इन्फिनिटी हो गया, ये इन्फिनिटी। तो पहले इनिशियलाइज Single Source कर दें, कर दिया। अब एक बारी मैं आपको लूप चला के दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। अब क्या करेंगे, क्या करेंगे, रिलैक्स करो भाई। सबसे पहले वन टू को रिलैक्स करो, वन टू को रिलैक्स करो तो जीरो प्लस सिक्स क्या इन्फिनिटी से छोटा है, हाँ छोटा है, तो ये सिक्स हो गया। अब वन वन थ्री को देखो तो ये टिक कर दो, हो गया रिलैक्स, ठीक है। अब वन थ्री को चेक करो तो one three one three zero five क्या छोटा है, हाँ छोटा है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे थ्री आ गया तो ये भी रिलैक्स हो गया। अब वन फोर को चेक करो, वन फोर जीरो फाइव ये इन्फिनिटी से छोटा है, हाँ छोटा है, तो वन फोर भी हो गया। टू फाइव, टू फाइव को देखो, टू एंड फाइव तो सिक्स और माइनस वन कितना हो गया, फाइव, ये छोटा है इन्फिनिटी से, हाँ छोटा है, तो टू फाइव भी हो गया। थ्री टू को देखो, थ्री एंड टू, तो this is what three minus two, this is, this is equal to one, three, this, this has already become, I am sorry, this has zero and five, this is five ना, this is five, जब हमने पहली बार किया था तो ये फाइव था, ठीक है। जीरो, uh, अब फाइव और माइनस टू कितना हो गया, थ्री, और ये क्या है सिक्स, तो हाँ थ्री हो गया, तो ये भी हो गया, थ्री टू भी हो गया। अब थ्री फाइव देखो, फाइव और वन कितना है, सिक्स, और ये ऑलरेडी फाइव है, तो जरूरत ही नहीं है, नहीं करेंगे, तो इसको नहीं करेंगे, तो क्रॉस कर दिया। Four three, four three, four and three, four three, this is what five and this is what minus two, तो five and minus two is what three, तो इससे छोटा है, हाँ छोटा है, तो ये थ्री ये हो गया। Four six, where is four six, five and minus one कितना हो गया फोर, क्या इससे छोटा है, हाँ छोटा है, तो ये फोर हो गया, तो हमारा four six. Five seven, five and three eight, ये कितना इन्फिनिटी, छोटा है, हाँ छोटा है, कर दिया। सिक्स सेवन, फोर थ्री कितना हो गया सेवन, और ये कितना एट, तो सेवन से छोटा है, हाँ छोटा है, एट बड़ा है, हाँ बड़ा है, तो मतलब वही सेवन छोटा है, तो हमने रिलैक्स कर दिया। तो ये पहली बार हो गया। फिर दोबारा फिर से वही सेम मेथड, फिर दोबारा हर बार ऐसे मेथड्स को हम चलते रहेंगे, तो हम ये, ये लूप तब तक चलाते रहेंगे, ये लूप जब तक हम छह बार, छह बार हर, अ, को, अ, को रिलैक्स ना कर दें, जब तक हम छह बार सबको रिलैक्स ना कर दे तब तक हम ये लूप चलाते रहेंगे। और ये हमने देखा है, ये बहुत ईजी है, आप इस काम को करेंगे तो आपको आराम से, अ, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो this is algorithm of Bellman Ford, of Bellman Ford. तो at last I will say thank you so much for watching Java T point. Please like, subscribe and share the channel. Thank you, thank you so much, thank you very much.